नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, स्वप्नों की दुनिया बहुत रहस्यमय होती है और कुछ स्वप्न अपने आप में बहुत सारे रहस्य, बहुत सारे सार लिए रहते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे स्वप्नों के बारे में बताऊंगा जो बहुत रेयर हैं, जो बहुत कम लोगों को आते हैं। यदि आपको भी उनमें से कोई स्वप्न कभी-कभी दिखाई पड़ता है तो आप भविष्य में निश्चित रूप से करोड़पति बनेंगे, आपका भविष्य उज्जवल है। पूरी जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त समस्याओं का समाधान चाहते हैं या आप बहुत अच्छी श्रेणी के राशि रत्न खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सअप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, विषय को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, इस क्रम में सबसे पहला स्वप्न है, यदि आप किसी ऊंचे झरने को बार-बार देखते हैं, साल भर में दो या तीन बार आपको कोई झरना दिखाई पड़ता है और आप उस झरने से पानी पी रहे हैं, तो निश्चित रूप से आपकी बहुत तरक्की होगी। तीस वर्ष की अवस्था से पहले पहले आप करोड़पति बनोगे, आपके पास गाड़ी बंगला सब कुछ होगा। यह स्वप्न बहुत रेयर है। और साथ ही साथ में यदि आपको श्री गंगा जी की अविरल धारा स्वप्न में बहती हुई दिखाई पड़ती है, गंगा जी के दर्शन आपको कभी-कभी स्वप्न में होते हैं, तो भी आपकी बहुत तरक्की होने वाली है अचानक से। दोस्तों, इस क्रम में दूसरे नंबर पर है, यदि आपको कई बार एक ही देवता के पर्टिकुलर दर्शन होते हैं, आपको स्वप्न में भगवान शिव दिखाई पड़ते हैं, भगवान विष्णु दिखाई पड़, या कोई भी एक देवता के आपको बार-बार दर्शन होते हैं, तो यह उस देवता की कृपा आपके ऊपर है या उनका और आपका पूर्व जन्म का कोई ना कोई लिंक है, इस बात को दर्शाता है। यह स्वप्न भी आपको भविष्य में करोड़पति बनने की तरफ इंगित करता है, इशारा करता है। दोस्तों, नंबर तीन, यदि आप स्वप्न में अपने शरीर को बहुत विराट आपको दिखाई पड़ता है और बाकी दुनिया कुछ छोटी दिखाई पड़ती है, अपना शरीर बहुत लंबा बहुत चौड़ा आपको दिखाई पड़ता है, तो ऐसे व्यक्ति भविष्य में बहुत बड़े नेता, बहुत बड़े व्यापारी या बहुत बड़े भविष्यवक्ता, बहुत बड़े तपस्वी या कुछ ना कुछ बनते हैं। दोस्तों, यदि आप स्वयं को मंत्र जाप करते हुए स्वप्न में देखते हैं, आप देखते हैं कि आप साधना में बैठे हुए हैं, आप ध्यान कर रहे हैं, आप किसी न किसी मंत्र का जाप कर रहे हैं, आप किसी नदी के किनारे पर देवता का पूजन कर रहे हैं, यदि आप अपने आप को साधना में संलग्न पाते हैं स्वप्न में और ऐसा दो तीन बार होता है, तो भविष्य में आप निश्चित रूप से बहुत बड़े कोई व्यक्ति बनेंगे, या तो आप बड़े राजनेता, बड़े व्यापारी या कुछ ना कुछ आपके जीवन में बहुत अच्छा होगा। दोस्तों, यदि आप स्वयं को पहाड़ की चोटी पर खड़ा हुआ पाते हैं। आप पहाड़ की चोटी पर खड़े होकर पूरी दुनिया को देख रहे हैं, उसका अवलोकन कर रहे हैं, तो ऐसा स्वप्न भी व्यक्ति को आश्चर्यजनक रूप से बहुत कम टाइम में बहुत बड़ी सफलता दिलाता है। तो दोस्तों, ये पांच स्वप्न बहुत रेयर हैं और यदि इन पांचों स्वप्नों में से कोई भी स्वप्न आपको आता है तो आप बहुत ज़्यादा भाग्यशाली हैं। कामना करता हूं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब माय चैनल. मिलते रहेंगे ऐसी ही छोटी छोटी पर बेहद शानदार जानकारियों के साथ भविष्य में भी, वही मुस्कुराते हुए। तब तक के लिए नमस्कार।